हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपको बताऊंगा यदि आपकी जो गाय भैंस है उसके अंदर यदि Pyometra यानी गर्भाशय में यदि मवाद भर जाए तो क्या tretment करना चाहिए, या आपके पशु की जो बच्चेदानी में यदि इंफेक्शन हो जाए तो क्या tretment आपको करवाना चाहिए, इसके बारे में डिटेल से बताऊंगा। और ये होता क्यों है इसका कारण भी बताऊंगा। तो इसके क्या सिम्टम्स आपके पशु में होते हैं वो भी मैं आपको बताऊँ। यानी आज की video में आज को पूरी डिटेल से आपको Pyometra के बारे में बताया जाएगा, क्या tretment करना चाहिए वह भी आपको बताया जाएगा। तो video लंबी भी होगी तो video को आप स्किप करके मत देखना, video को पूरी देखना। Video पूरी देखेंगे आपको पूरा प्रॉपर नॉलेज आपको मिल जाएगा। देखो, पहले तो मैं बताता हूँ कि जो ये Pyometra है ये जब आपके पशुओं की जो गर्भाशय के अंदर मवाद भर जाती है या आपके पशु में डिस्चार्ज के साथ आता है तो ये देखना चाहिए कि उसके अंदर इंफेक्शन हो गया है। कारण क्या है, यदि आपके पशु में जब जेर अटक जाती है, यदि आपके पशु में यानी कि जेर पूरी प्रॉपर नहीं डाल पाता है या आधी अधूरी यदि आपका पशु जेर डाल देता है, प्लेसेंटा यदि डाल देता है, तो उसकी वजह से भी आपके पशु में इस प्रकार की दिक्कत हो जाती है। या यदि आपके पशु में अबॉर्शन हो जाता है यानी गर्भपात हो जाता है तो उसकी वजह से भी आपके पशु में हो जाता है। या आप यदि किसी तरह से यदि इन्फेक्टेड बुल है या इस तरह की जो सीमन यदि आपने लगवा लिया जो इन्फेक्टेड है उसकी वजह से भी आपके पशु में कई बार जो ये इस तरह की बच्चेदानी में इंफेक्शन हो जाते हैं। अब देखो, इस तरह के सिम्टम्स आपके पशु में क्या देखने को मिलते हैं। सिम्टम्स हैं कि आपका पशु बार बार repeat होता है, बार बार बोलता है। आप एक बार यही करवा लेते हैं या नेचुरल गर्भाधान करवा लेते हैं, फिर भी आपका पशु बार बार repeat होता है। और गर्भाशय से क्या है कि मवाद भी आती है और भरा होता है और पेशाब के साथ, और आपका पशु बैठते उठते समय आपके पशुओं की जो वेजाइना द्वार से है वह हरी व गाढ़ी मवाद भी आपके पशु में कई बार देखने को मिल जाती है। इस तरह के सिम्टम्स आपके पशु में देखने को मिलते हैं। और यदि बच्चेदानी में इंफेक्शन यदि आपके पशु में डिस्चार्ज यदि साफ दे रहा है तो उसकी वजह से भी कई बार आपके पशुओं में इंफेक्शन हो सकता है, तो वो भी आपके पशु में देखने को मिलता है। लेकिन Pyometra के अंतर्गत ऐसा नहीं होता, उसके अंतर्गत तो मवाद गाढ़ा जैसा डिस्चार्ज आपके पशु में ज़रूर देखने को मिलता है। तो इस तरह के यदि आपके पशु में सिम्टम्स हैं तो क्या tretment करना चाहिए वह मैं आपको मेरी टेबल पर लेकर के चलता हूँ। जो आपको मेरी टेबल के ऊपर जो tretment दिख रहा है वह tretment उस पशु का करवाया जाता है। देखो, सबसे पहले यदि आपके पशु में इस प्रकार की दिक्कत होती है तो कई कारण आपके पशु में हो सकते हैं। तो है कि Pyometra ही, तो इसके अंतर्गत आपको जो आयु है जो आपको छुड़ाना है, जो आपके पशु की बच्चेदानी की है या गर्भाशय की जो सफाई है वो ज़रूर आपको ज़रूर करवानी है। तो इसके लिए आपको जो मेरीफ्लॉक्स आयु है वह आप प्रयोग कर सकते हैं, इसका बहुत ही अच्छा रिजल्ट मिलता है। जिसके अंतर्गत साल्ट जो आपको स्क्रीन के ऊपर दिख रहे हैं, इस तरह के साल्ट की यदि आपके पशु में आयु लिक्विड है वह आप अपने पशु में करवा सकते हैं। उसकी सफाई भी आप अपने पशु की करवानी है। ये आप जो ये साठ एम एल की जो एक वायल आती है इस तरह की, इसको आप एक साथ आयु यानी उसकी बच्चेदानी में आपको छुड़वा देनी है। साठ एम एल आपको एक साथ, ये लगातार आप उस पशु को तीन दिन आपको अपने पास यदि कोई नज़दीक पशु चिकित्सक है तो उससे आप पशुओं की सफाई ज़रूर करवानी है। रही बात सफाई कैसे करी जाती है उसके बारे में मेरे चैनल पर एक वीडियो बनी हुई है कि कैसे आप उसको शीत का प्रयोग करना है, किस प्रकार से आप उसकी सफाई करनी है, किस प्रकार से आप गर्भाशय के अंदर दवाई छोड़नी है, तो वो भी आप जा कर के देख सकते हैं। तो उस विधि से आपको ये ज़रूर करवानी है। और रही बात इसमें इन्फेक्टेड होता है तो इंफेक्शन होता है, इंफेक्शन होता है तो आपको इसके अंदर इंजेक्शन की ज़रूरत पड़ती है। वह इंजेक्शन है सेफ्टी फॉर सोडियम साल्ट का जो इंजेक्शन आता है, एक्सनल इंजेक्शन सेफ्टी फॉर, ये इंजेक्शन एक ग्राम इंट्रामस्कुलर, ये इस साल्ट का कोई भी हो, किसी भी कंपनी का हो, जिस प्रकार से मेरे पास एक्सनल है इसी प्रकार इस साल्ट का और अदर भी जो इंजेक्शन आते हैं, एक्सेप्ट आते हैं, अदर आते हैं, वो भी आप प्रयोग कर सकते हैं। लगातार आप उस पशु को तीन दिन, यदि आपको अच्छा रिजल्ट लेना है तो तीन दिन ये इंजेक्शन भी ज़रूर लगवाएं। हालांकि महंगा ज़रूर है ट्रीटमेंट, लेकिन पशुओं के बार बार रिपीट होने से बचाने के लिए, उसको conceive कराने के लिए आपको ये ट्रीटमेंट ज़रूर करवाना ही होगा। तो ये इंजेक्शन भी आप उस पशु को एंटीबायोटिक ज़रूर लगवाएं। साथ साथ आपको जो मैक्सटोल इंजेक्शन आता है, टोलफिनामिक एसिड, ये इंजेक्शन भी आप उस पशु को बीस एम एल इंट्रामस्कुलर या इंट्रावीनस एक डोज, आपको सिर्फ एक डोज ये लगानी है ताकि आपके पशुओं के इंटरनल वेजाइना के अंतर्गत कोई इन्फेक्शन या सूजन है, स्वेलिंग है, या उसकी वजह से भी आपके पशु में कई बार दिक्कत हो, तो ये इंजेक्शन एक डोज आप इस इंजेक्शन भी की भी ज़रूर लगवा लें, बहुत ही अच्छा रिजल्ट आपको देखने को मिलेगा। एक और बताना चाहता हूँ कि इस तरह की यदि आपके पशु में दिक्कत होती है तो उसमें फास्फोरस का इंजेक्शन उन पशुओं को ज़रूर लगवाएं। तो फास्फोरस भी आप उस पशु को तीन दिन इंजेक्शन लगवा सकते हैं। जिस प्रकार से टोनोफोस इंजेक्शन है, ये इंजेक्शन पंद्रह एम एल इंट्रावीनस यानी डायरेक्ट आप ब्लड के अंतर्गत इस इंजेक्शन को भी उस पशु को जो Pyometra की शिकायत है लगवा दें, ताकि जब भी यदि आपका पशु हीट में आएगा तो conceive करने के चांस सबसे ज़्यादा होंगे, क्योंकि आपके पशु में फास्फोरस डेफिशिएंसी की वजह से भी बहुत ज़्यादा दिक्कत पशु में देखने को मिलती है। तो इसकी एक छोटी सी कमी की वजह से भी आपका पशु है वो भी बार बार रिपीट होता है। तो ये इंजेक्शन भी आप उस पशु का करवा सकते हैं, ये ट्रीटमेंट है, ये करवा सकते हैं। कई बार क्या होता है कि यदि आपके पशु में जो इंटरनल इन्फेक्शन है, स्वेलिंग है, मवाद बहुत ज़्यादा है, तो उसके अंदर जो ऑक्सीटेट्रासाइक्लिन आती है, जो एंटीबायोटिक आती है, ये सौ एम एल आप उसके अंदर और दस एम एल जो डेक्सोना इंजेक्शन आता है, जो कॉर्टिकोस्टेरॉइड इंजेक्शन है, ये दोनों मिला करके आप उसकी जो गर्भाशय या बच्चेदानी में भी छोड़ा जाते हैं। लेकिन वो चेक करके पता लगाया जाता है कि इसके अंदर किस तरह का इन्फेक्शन है, उसके बाद में ही जो ये है ये गर्भाशय में छोड़े जाते हैं। इस तरह से जो ये ट्रीटमेंट जो बताया है मैंने, ये ट्रीटमेंट यदि आपका पशु बार बार रिपीट होता है, इस तरह की यदि दिक्कत है, बच्चेदानी में इन्फेक्शन है, मवाद आ रही है, हंड्रेड परसेंट आपको रिजल्ट आपके पशु में देखने को मिल जाएगा। रही बात जब भी यदि आपका पशु बीस इक्कीस दिन बाद में यदि हीट में आता है तो आपको वो एक हीट छोड़ देनी चाहिए, और उस हीट में आता है तो उस हीट में जितना भी जो आपके पशु में जो कचरा बनता है, अपशिष्ट पदार्थ बनता है, वो बाहर निकल जाएगा। और फिर यदि आपका पशु बीस इक्कीस दिन बाद में वापस यदि हीट में आता है तो आप उसकी एआई व नेचुरल गर्भाधान आप उस पशु का करवा सकते हैं, आपका पशु conceive भी कर लेगा। एक और बताना चाहता हूँ कि साथ साथ आप अपने पशु को जो मिनरल मिक्सर पाउडर है वह तो आप उस पशु का हटाए नहीं, वह तो ज़रूर देते रहें, क्योंकि कई बार मिनरल डेफिशिएंसी की वजह से जिस प्रकार कॉपर है, जिंक है, कोबाल्ट है, आयोडीन है, फास्फोरस, मैग्नीशियम है, इसकी वजह से भी आपके पशु में कई दिक्कत देखने को मिलती है, तो वो प्रॉपर आपको मिलती रहे, तो वो तो आपको उस पशु को देते ही रहना है ताकि आपके पशु में किसी भी तरह की कोई भी दिक्कत आपको देखने को नहीं मिले। इसी तरह से यदि आपके पशु में यदि मेट्राइटिस हो जाता है, गर्भाशय में सूजन आ जाती है, तो उसके लिए क्या tretment करना चाहिए वह भी आपको आने वाले समय में वीडियो मिल जाएगी। यदि आपको जिस तरह से यदि मैं आपको ये इंजेक्शन और tretment जो मैंने बताया है इस विधि से ही आपको ये tretment यदि आप करवाएंगे, वैसे आने के लिए बहुत इस तरह की जो आयु आती हैं गर्भाशय बच्चेदानी में दवाई छोड़ने वाली अलग अलग जो medicine लिक्विड आती हैं वह भी आप प्रयोग ले सकते हैं यदि आपको, और यदि आपको ये नहीं मिलती है तो जिस प्रकार से वेटोक्विनाल की नहीं मिलती है तो अदर भी आप प्रयोग कर सकते हैं। यदि ये मेरी वीडियो अच्छी लगी है तो नीचे जाके आप कमेंट में लिखिए। मेरी वीडियो को आप अपने दोस्तों के साथ, पशुपालकों के साथ और मेरे जितने वेटरनरी स्टूडेंट हैं उनके साथ आप इस वीडियो को जितना हो सकता है आप शेयर करें। मेरी वीडियो को आप लाइक करें, आपके एक लाइक से मेरे को मोटिवेशन मिलता है और मैं आपके लिए अच्छी से अच्छी और नॉलेजेबल वीडियो आपके लिए हर समय ऐसे लाता रहूँगा। यदि आपने अभी भी चैनल को Subscribe नहीं किया तो Subscribe जरूर कर लें, उसका कोई पैसा लगने वाला नहीं है, बट आपको बहुत ही अच्छी और प्रॉपर नॉलेज आपको इस चैनल पर समय समय पर ऐसे मिलती रहेंगी। इसी तरह से मेरी वीडियो देखते रहें, इसी तरह से आप मेरे को प्यार देते रहें। Thanks, धन्यवाद।